ipl 2025 को लेकर हलचल शुरू हो गई है। रिटेंशन को लेकर टीमों के बीच चर्चा हो रही है। कुछ दिनों बाद टीम अपने रिटेंशन की लिस्ट भी जारी करेंगी, लेकिन अभी टीमों के सामने सबसे बड़ी समस्या है कि वो किस खिलाड़ी को टीम में रखे और किसको रिलीज करे। कुछ टीम तो अपने कोचिंग स्टाफ में भी बदलाव कर रहे हैं। ऐसे में अगर delhi capitals की बात करें तो दिल्ली की टीम ने अपने हेड कोच रिकी पॉन्टिंग को हटा दिया है और अब टीम रिटेंशन को लेकर भी बड़े फैसले लेने वाली है। delhi capitals की टीम को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें पता चला है कि दिल्ली की फ्रेंचाइजी अब भारतीय कोच की तलाश में है और टीम ने भारत के पूर्व खिलाड़ी hemang badani को टीम के हेड कोच के रूप में शामिल करने को लेकर विचार कर रही है। वहीं टीम पूर्व भारतीय गेंदबाज munaf patel को बॉलिंग कोच की जिम्मेदारी देना चाहती है, लेकिन अभी इस खबर पर कोई पुष्टि नहीं हुई है। दिल्ली की टीम की तरफ से रिटेंशन को लेकर भी खबर सामने है। फैंस को इस बात का इंतजार है कि दिल्ली की टीम इस साल के आईपीएल से पहले कितने खिलाड़ी Retain करेगी और वो कौन कौन से खिलाड़ी होंगे। पीटीआई के हवाले से खबर है कि टीम की रिटेंशन लिस्ट में फिलहाल 3 नाम शामिल हैं। इसमें कप्तान rishabh pant, axar patel और kuldeep yadav का नाम शामिल है। जहां तक उनके सैलरी कैप की बात की जाए तो rishabh pant को सबसे ज्यादा 18 करोड़ रुपए में Retain किया जा सकता है। वहीं axar patel 14 करोड़ और kuldeep yadav को 11 करोड़ में टीम अपने साथ रख सकती है। ऐसे में अब देखना दिलचस्प होगा क्या दिल्ली की टीम इन तीनों के अलावा भी किसी और खिलाड़ी को Retain करती है या नहीं।